हलो प्रेंट श्रीया नमर बहुत चैनल में आपका स्वाइबत है आज देखेंगे बहुती यूजफल किचिन कोकिंग टिप्स नमर वन आलू प्याज को कभी एक साथ न रखें इससे आलू जल्दी स्टड़ने लगते हैं नमर टू सब्जियों को जादा जनों तक दाजा बनाए रखने के लिए इसे एकवार में लपेट कर रखें नमर त्री पकने के बाद चाबल का पानी फैकने के वज़ा इसका इस्तमाद सूप या दाल में मिलाने के लिए करें टिप्स नमर फूर दही जमाते समय समतल में एक हरी मिर्च साब उती डाल दें दही ज़ादा अच्छा जमेगा टिप्स नमर फाइप जले हुए दूर की महग दूर करने के लिए इसके पान के दो पत्ते डाल कर कुछ मिनट उबालें तिप्स नम्मर 6 आलू को वालते समय पानी में थोड़ा सा नमक मिला दें छिलके आसानी से निकल जाएंगे तर्स वीडियो को एक लाइक जरूँ से करें नम्मर 7 आटा गूतने से पहले थाली में थोड़ा सा नमक लगा लें आटा थाली में चिपकेगा नहीं आटा भी बहुत अच्छा आपका लगता है अगर आप ऐसे आटा लगाते हैं आटा पहले थोड़ा सा गूठ लें उसके बाद नमक मिला करके फिट से गूठ हैं थोड़ा पानी डालके बहुत अच्छा आटा आपका मुलाइब सॉप्स जब़ाइब तिप्स नम्मर 8 यद आप पापड को करारे ही रखना चाहती हैं तो पापड के डिबे में कुछ मैथी दाना रख दें नम्मर 9 बेशन के लड़ू दानेदार बनाने के लिए बेशन को सेखते समय कुछ बुन है पानी की छड़त दें फिर अच्छे से भूण लें दानेदा लड़ू बनेंगे तो अगर आप बेशन बुन रहे हैं थोड़ा सा भून जाए उसके बाद उसमें थोड़ा से पानी मिक्सी में पीछ लें और इस मिस्रट से इडली बना लें टिप्स नम्मर 12 यद भिंडी को तेज आंच पर पकाया हो तो दो टेवल स्पून चाज डाल दें भिंडी कुरकुरी बनेगी इस वीडियो को फुल देखें ध्यान से सुने एक एक टिप्स आपके बहुत काम आने वा ला रखें एक लकड़ी और तूस्ता जालीदार ताकि दर्वाजा खुलने में पहले आकन तुप को देखा जा सके नम्मर 15 मुख्य दर्वाजे पर मैजिक आई लगवाएं अगर आपके घर में बच्चे हैं तो मैजिक आई बच्चे की उंचाई पर लगवाएं ताकि दर्वाजे के पास पर्याप्त रोशनी की विवस्ता होनी चाहिए बस बात का ध्यान रखें नम्मर 17 अंजान व्यक्ति की पूरी पहँचान किये बिना दर्वाजा न खोलें नम्मर 18 कामबाली बाई और किरायदार का पुलिस पैरिफिकेशन करवाना न भूलें प्रच्चा के लिए ये जरूरी है नम्मर 19 घर पर आने वाले किसी भी व्यक्ति चाहे वो रिपेरिंग वाला हो और कोई सेल्समेन या मीटर रीडिंग करने वाला उसका आइडेंटी कार्ट देखे विना उसे घर में गुशने ना देए तो ये बहुत ही शेफ्टी वाली बात होती है शेफ्टी हमें दरूर खोलो करनी चाहिए 20 अपनी सेफ्टी का भी ख्यार रखें इसके लिए सबसे जरूरी है हमेशा सतर्क रहें 21 सुनसान जगह उपर या देर रात अकेले न जाएं ऐसी जगह उपर हमेशा गुरूप में ही जाएं सेल्फ डिफेंस के गुर्फ सीखें ये एमर्जेंसी में आपके काम आ सकता है टिप्स नम्मर 22 टेस्ट वीडियो को ध्यांग से सुनें आपके बहुत काम आने वाली बात हैं टिप्स हैं और सेफ्टी से लेके बहुत सारी यहाँ पे आपको बातें बताई गई हैं बहुत जाड़ा कैस लेकर घर्चे न निकलें बस जरूरत भर के पैसे पास में रखें हाँ ATM कार या क्रेडर कार साथ में जरूर रखें किसी भी अंजान व्यक्ती से अपने क्रेडर कार डेविट कार सम्मंद कोई नर्न परसनल जानकारी शेयर ना करें 24 दिन भर में कम से कम 3-4 लीटर आवस्थ से पानी पीएं तो ये भी बहुत जरूर रहता है अप सरी को हाइडरेड रखने के लिए 25 सरी से टॉक्रिस को निकालने के लिए सुबह खाली पेट एक गलास पानी में एक नीबू निचोड़ कर पीएं और ये आप सरीर के लिए बहुत जादा सामिल करें 21 टिप्स नमर 27 लंज और लंज और दिनर्गी आवस्थ सामिल करें तो ये बहुत जरूरी रहता है आवस्थ सामिल करने के लिए आपको डिनर के समय में कम से कम साथ घंते की लिए अवसले लेट नाइट तक जागने की आदर चोड़ दें और सुबह जल्दी टिप्स नमर 29 चेहरे के अंचाहे बालों से मिलेगा चुटकारा आई देखते हैं आप चेहरे के जितने हिस्थे के बाल हटाने हैं उस इसे चीनी और पानी को दिमी आजपर तब तक गरम करें जब तक चीनी पिखल ना जाए अब इस चीनी को इतना ठंडा होने दें कि कि ज आप जब लगांक के चाही बालों पर लगांएं के हाथों से रगड़ कर साफ कर दें को तो कई भी घरूली निससका अपनाने से पहले उसकी जदरूर से करें 30. घर पर देशी घी बनाते समय जरासी भी तेज आंच होने पर जल्दी ही जल जाता है घी का कालापन दूर करने के लिए उसमें ताजा आलू काट कर डाल दें घी गरम कर लें इससे घी साफ हो जाएगा उसके बाद आप आलू को निकाल करके फैंक दें 21. मैदे आटे के बने पदार्थों को खस्ता बनाने के लिए खाने के सोड़े का उपयोग कता ही न करें या खाद पदार्थों में मौदूद बिटामन्स को नश्ट कर देता है और छोड़ा खाने से भी ये पदार्थ तेल जादा पिएगा टिप्स नम्मा 32 आपके इस्टील के बरतन नीचे भी काला पन जमा हो गया है तो उसे बेकिंग सोड़ा और सफेज सिरके से साफ कर लीजिए ये बिलकुल नए जैसा चमक उठेगा अगर इस्टील की कढ़ाई है और कोई भी चीज है आप जरूर ये टिप्स होलो करें आप सब्सक्राइब में जब तड़का देना हो बस डाल दें और इस्टोर करें तो करीबते को ऐसे भी आप इस्टोर कर सकते हैं और खराब बिल्कुल भी नहीं होगा एटर डिप्वे में फ्रेज में भरके आप रखें नेक्स देख लेते हैं फ्रेंस अपनी राय कमेंट बॉक्स में देना बिल्कुल भी ना भूला करें आप लोग कमेंट नहीं करते हैं तो लौकी के जूस बहुत ही हेल्दी भी होता है अगर आप मोटा पर कम करना चाहरें तो ये बैस्ट रहता है इससे क्या होता है कि आपके सरीर को मतलब हेल्दी भी रहेगा और आपको कमजोरी बगारा नहीं लगेगी क्योंकि ये काफी टाम तर भूंक नहीं लगने देता है जरूर आप ये टिप्स फोलो करके देखे करते हैं आपने किया है तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में देख जरूर से देए वीडियो में बताई गई 34 किचिन कोकिंग टिप्स हुजफूल काम आने वाली लगी है वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे ऐसी वीडियो देखने के लिए बैल आइकन को प्रेस करते हैं जिससे कि आपको आगे की आने वाली वीडियो का नौट्फिकेशन सबसे पहले मिल जाए और फ्रेंट्स वीडियो में बहुत सारी टिप्स हैं किचिन से रिलेटिव भी हमने आपको बताई हैं कोकिंग सेफट जो भी आपको टिप्स एक वीड अच्छी लगी है तो आप जरूर से बताया करें कमेट करना और लायक करना तो बिल्कुल भी ना भूला करें अब चैनल पर अगर पहली बार आते हैं तो एक सब्सक्राइब करके जरूर जाएं लायक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है जिस